हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। Vision IAS के pt 365 को कंप्लीट किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत अभी तक पार्ट फर्स्ट, सेकंड और थर्ड को कंप्लीट कर लिया है। आज का जो हमारा पार्ट है वह पार्ट फोर्थ है। pt 365 को शुरू करने के पहले आपको बता दें कि आखिर pt 365 होता क्या है। ये जो pt 365 चला जाता है पूरा एक साल के करंट अफेयर को कवर करता है। कितना? एक साल के करंट अफेयर को ये कवर करता है। इसके संदर्भ में ये जो अभी प्रेजेंट में आया हुआ है वह अप्रैल 2023 से दिसंबर 2023 का इसमें कंबाइन करके दिया गया है। लास्ट 9 महीने का करंट अफेयर दिया गया है। अब ये जो अपडेटेड पार्ट आएगा जब इसके आप पूरे सब्जेक्ट के एक एक करके आ जाएंगे, क्योंकि अभी तो आपका दो ही सब्जेक्ट का आया हुआ है, एक हुआ पॉलिटी का, दूसरा अर्थव्यवस्था का। जब इसका और पार्ट पूरे आ जाएंगे, जितने भी सब्जेक्ट है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी और भी जितने पार्ट है, सभी को आने के बाद फिर इसका अपडेटेड पार्ट आएगा। अपडेटेड पार्ट में आपके जो 3 महीने का करंट अफेयर रहेगा उसको कवर किया जाएगा, क्योंकि आपका टारगेटेड एग्जाम 26 मई है, तो 26 मई के अकॉर्डिंग ये 365 डेज को चलाया जाता है। आप जिस तरीके से मंथली, जैसे कि आप डे बाय डे का करंट अफेयर कंप्लीट करते होंगे, न्यूज़पेपर हुआ, न्यूज़पेपर के साथ साथ आप किसी न्यूज़ चैनल को फॉलो करते हो या फिर पीआईबी की न्यूज़ से पढ़ते हो या फिर किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के मटेरियल को पढ़ते हैं, तो आप एक डे का कंप्लीट करते हैं, फिर डे के बाद कोई वीक का कंप्लीट करता है, वीक के साथ साथ मंथ का कंप्लीट करता है। तो ये जो है आपका एक, एक साल का करंट अफेयर है। एक साल के करंट अफेयर को कंप्लीट करता है जो टोटल आपके 365 दिन को कवर करेगा। तो इसके संदर्भ में है, आपको इसके pdf प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको प्रत्येक वीडियो की pdf प्राप्त होगी। चलिए तो शुरू करते हैं। हम जो pt 365 को पढ़ रहे थे किस स्ट्रेटजी पर पढ़ रहे थे, क्योंकि आज हमारा पार्ट 4 है, क्योंकि अभी तक इसके पार्ट फर्स्ट, सेकंड और थर्ड को कंप्लीट किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो pt 365 2024 करके प्लेलिस्ट में आपको ये पूरे पार्ट इसके मिल जाएंगे, जिसमें साथ में पॉलिटी के पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड में उसको कवर किया गया है, तो उसमें भी आपको पॉलिटी का भी मिल जाएगा। आपको बता दें कि ये जो पढ़ा जा रहा है इसमें टोटल आपका टोटल 12 टॉपिक है। 12 टॉपिक को ध्यान में रखते हुए इसमें तीन तीन टॉपिक का पार्ट वाइज डिवाइड किया था कि पार्ट फर्स्ट के अंतर्गत आपका जो आएगा ये समृद्धि विकास, राजकोषीय नीति, श्रम रोजगार और कौशल विकास, पार्ट फर्स्ट के अंतर्गत कवर किया। सेकेंड पार्ट के अंतर्गत आपका बैंकिंग, मौद्रिक नीति, भुगतान प्रणाली, वित्तीय बाजार, बाह्य क्षेत्र को कवर किया। थर्ड पार्ट के अंतर्गत आपका कृषि, खनन उद्योग और अवसंरचना को कंप्लीट किया। आज का जो हमारा पार्ट है पार्ट फोर, पार्ट फोर के अंतर्गत कवर करेंगे सेवा क्षेत्र को, ऊर्जा क्षेत्र को और व्यवसाय, नवाचार और उद्यमशीलता को।
इस स्ट्रेटजी पर वर्क करने का मतलब ये है कि आपको ये जो मैगजीन है इकट्ठा पढ़ने में काफ़ी टाइम लग जाता है। टाइम भी नहीं लगता तो कोई पढ़ लेता है, कोई नहीं पढ़ पाता है। तो इसके संदर्भ में अगर आप पार्ट को डिवाइड करके पढ़ेंगे कि एक पार्ट जो है वो डेढ़ डेढ़ घंटे के आसपास का है, तो अगर आप प्रत्येक पार्ट को डेढ़ घंटे दे के पढ़ लेते हैं तो आपकी मैगजीन तो कवर होती ही है, साथ ही साथ आप अच्छे से पढ़ने में कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी। चलिए तो अपने पार्ट को शुरू करते हैं, जिसके अंतर्गत ये आज चौथा पार्ट है जो कि इस मैगजीन को के साथ ही फिनिश होगा। चलिए तो शुरू करते हैं, देखते हैं टॉपिक का। जिस तरीके से अभी जो भी टॉपिक पढ़े हैं उनकी रणनीति के हिसाब से काम किया है, तो इसको भी उसी तरीके से पढ़ते हैं। सबसे पहले आपको टॉपिक के बारे में बता देते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक हैं। देखिए, आपका सेवा क्षेत्र के बारे में पढ़ना है, जिसके अंतर्गत आपके आते हैं बीमा क्षेत्र, भारतीय बीमा विकास विनियामक विकास प्राधिकरण, चिकित्सा और आरोग्य कल्याण पर्यटन, open network for digital commerce. ऊर्जा क्षेत्र के अंतर्गत आपकी आती है राष्ट्रीय विद्युत ऊर्जा, अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली शुल्क आती है। फिर इसके बाद आता है आपका विद्युत क्षेत्र में शुरू की गई अन्य पहल, विद्युत क्षेत्र में सुधार के लिए राज्यों को वित्तीय प्रोत्साहन, मार्केट कपलिंग, विद्युत संशोधन नियम 2023, high price day ahead market and surplus power portal, राष्ट्रीय गैस ग्रिड, नवाचार, नवाचार व्यवसाय और उद्यमशीलता के संदर्भ में आपका आता है कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र पर भारतीय कंपनियां, प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2023, जन विश्वास विधेयक 2023, ट्रांसफर प्राइसिंग, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023, भारत में स्टार्टअप, भारतीय मानक ब्यूरो। तो ये आपके प्रमुख मेजर टॉपिक हैं जिनको एक एक करके पढ़ा जाएगा। सेवा क्षेत्र, सेवा क्षेत्र या सर्विसेज के संदर्भ में सबसे पहले आता है बीमा क्षेत्र या इंश्योरेंस सेक्टर के संदर्भ में हालिया में क्या एक सुर्खियां आई हुई है कि भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण या IRDAI ने बीमा ट्रिनिटी नाम की एक योजना शुरू करने का काम कर रहा है। तो ये किसके द्वारा योजना शुरू की जा रही है? भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण के कारण बीमा ट्रिनिटी योजना शुरू की जा रही है। सबसे पहले जानते हैं कि IRDAI या भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण आखिर होता क्या है। उसके बाद जानेंगे बीमा ट्रिनिटी के जो इसके द्वारा ये योजना शुरू की जा रही है। भारतीय बीमा विनियामक विकास प्राधिकरण की जो स्थापना है वह एक संसद के IRDAI अधिनियम 1999 के तहत एक वैधानिक निकाय के रूप में गठित किया गया, जिसका मुख्यालय हैदराबाद तेलंगाना में है और यह वित्त मंत्रालय के वित्तीय सेवा विभाग के तहत कार्यरत होता है। इसके जो इसके द्वारा जो कार्य किए जाते हैं उसमें बीमा कंपनियों, पुनर्बीमा कंपनियों, बीमा मध्यवर्तियों को लाइसेंस प्रदान करना और उनके लाइसेंस का नवीनीकरण करना होता है। पॉलिसी धारकों के हितों की रक्षा करना, बीमा कंपनियों, पुनर्बीमा कंपनियों या बीमा व्यवसाय से जुड़े पेशेवर संगठनों द्वारा धन के निवेश को विनियमित करना होता है। बीमा व्यवसाय से जुड़ी संस्थाओं का निरीक्षण, पूछताछ और जांच करना इसके प्रमुख कार्य होते हैं।
IRDAI के द्वारा जो विनियमित संस्थाएं जिसके अंतर्गत आती है आपकी जीवन बीमा कंपनियां, जिसमें सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की कंपनियां होती हैं। सामान्य बीमा कंपनियां जिसमें सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की कंपनियां होती हैं। पुनर्बीमा कंपनियां, इसमें वैसी कंपनियां होती हैं जो दूसरी बीमा कंपनियों पर बीमा करती हैं। नेक्स्ट आती है एजेंसी चैनल और मध्यवर्ती संस्थाएं जैसे कॉरपोरेट एजेंट और ब्रोकर। तो ये IRDAI है जिसका मुख्य कार्य बीमा कंपनियों और पुनर्बीमा कंपनियों और मध्यवर्ती और बीमा मध्यवर्तियों को लाइसेंस प्रदान करना, उनके लाइसेंस को नवीनीकरण करना है। तो इसके संदर्भ में IRDAI के द्वारा ये इसके संदर्भ में आता है। IRDAI के बारे में आपने जान ही लिया है। चलिए तो अब जानते हैं बीमा ट्रिनिटी के बारे में कि बीमा ट्रिनिटी आखिर किस संदर्भ में शुरू की जा गई है। बीमा ट्रिनिटी से स्पष्ट ही होता है कि इसके तीन घटक हो गए क्योंकि इसमें ट्रिनिटी को जोड़ा गया, जैसे बीमा सुगम, बीमा विस्तार, बीमा वाहक। बीमा सुगम के अंतर्गत आपका बीमाकर्ताओं और वितरकों को एकीकृत करने वाला एक प्लेटफॉर्म होता है जो ग्राहकों के वन स्टॉप शॉप के रूप में कार्य करता है और ग्राहक किसी पोर्टल की सहायता से बीमा सेवाओं के लिए अनुरोध कर सकते हैं और दावों का निपटान करा सकते हैं। बीमा विस्तार के संदर्भ में इसके तहत जीवन, स्वास्थ्य, संपत्ति और जनहानि या दुर्घटनाओं के संयुक्त जोखिम को कवर किया जाता है, जो कि प्रत्येक जोखिम के लिए लाभ परिभाषित होते हैं और इनका भुगतान सर्वेक्षणकर्ताओं की आवश्यकता के बिना सामान्य से अधिक तेज गति से किया जाता है। बीमा वाहक के संदर्भ में इसमें प्रत्येक ग्राम सभा में महिला केंद्रित कर्मी मौजूद होते हैं और ये प्रत्येक घर की महिला से मिलकर उनके समग्र बीमा उत्पाद के लाभों के बारे में जानकारी देते हैं। तो ये बीमा ट्रिनिटी के संदर्भ में है, जिसे तीन भागों में डिवाइड किया गया है, बीमा सुगम, बीमा विस्तार और बीमा वाहक के संदर्भ में होते हैं। चलिए तो जानते हैं कि भारत में वर्तमान में बीमा क्षेत्र की क्या स्थिति है। बीमा क्षेत्र की वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो भारत सब दसवां सबसे बड़ा बाजार है, जिसकी अनुमानित हिस्सेदारी एक दशमलव नौ परसेंट है, जिसमें बीमा घनत्व जो कि 2001 में ग्यारह दशमलव एक डॉलर से बढ़कर 2021 में इक्यानवे डॉलर तक पहुंच गया और इसमें जीवन बीमा का जो हिस्सा है उनहत्तर डॉलर और गैर जीवन बीमा का हिस्सा बाईस डॉलर रखा गया, जो कि कुल बीमा प्रीमियम और उस देश की संपूर्ण जनसंख्या के बीच अनुपात का बीमा घनत्व कहलाता है। बीमा पैट के बारे में, बीमा पैट के संदर्भ में देखा जाए तो यह किसी दिए गए वर्ष में कुल बीमा प्रीमियम का सकल घरेलू उत्पाद से अनुपात होता है। बीमा पैट क्या होता है कि किसी दिए गए वर्ष में, जैसे कोई आपको एक वर्ष दे गया कि 2022 दे दिया, 2021 दे दिया है, तो बी किसी दिए गए वर्ष में कुल बीमा प्रीमियम का कितना कुल बीमा प्रीमियम है वह सकल घरेलू अनुपात से होना, अनुपात में होना बीमा पैट कहलाता है। जीवन बीमा क्षेत्र में बीमा पैट की जो दर है 2021 में तीन दशमलव दो परसेंट है और यह उधर उभरते बाजारों की तुलना में दोगुनी, जबकि वैश्विक औसत से यह थोड़ी अधिक रहती है।
इसके संदर्भ में संबंधित सुर्खियों को पढ़ा जाए तो इस राष्ट्रीय बीमा अकादमी में भारतीय बीमा क्षेत्र पड़ताल की एक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं को देखा जाए तो इसमें पहला आता है कि भारत में स्वास्थ्य सुरक्षा अंतराल तिहत्तर प्रतिशत के स्तर पर बना हुआ है, जिसके कारण 40 करोड़ से अधिक लोगों के पास स्वास्थ्य बीमा सुरक्षा का अभाव है और देश की कुल आबादी का तीन इकतीस प्रतिशत से अधिक है। यह उपभोक्ताओं की जरूरतों को पूरा करने के लिए आवश्यक स्वास्थ्य देखभाल की लागत के स्तर पर उन लागतों को पूरा करने के लिए उपलब्ध धनराशि के बीच अंतर को एचपीजी कहा जाता है, मतलब कि हेल्थ प्रोटेक्शन कैप कहा जाता है। यह जो है वह रिपोर्ट के स्तर पर देश में 36 से 35 वर्ष के आयु वर्ग के जीवन बीमा सुरक्षा अंतराल को सतासी परसेंट और मूल्य बीमा अंतराल को, मृत्यु बीमा अंतराल को 90 परसेंट से अधिक होता है। प्राकृतिक आपदा बीमा क्या होती है? यह देश की लगभग पंचानवे प्रतिशत आबादी के पास प्राकृतिक आपदा से संबंधित सुरक्षा बीमा उपलब्ध नहीं है। फसल बीमा के संदर्भ में यह भारत में फसल बीमा के तहत आने वाले बीमा राशि में कमी आई है, साथ ही अब बीमित किसानों की संख्या में भी गिरावट देखी गई है। तो ये आपका भारतीय बीमा विनियामक विकास प्राधिकरण के संदर्भ में जानते हैं कि आखिर ये सुर्खियों में क्यों बना हुआ है। आपको पहले ही बता दिया गया है कि भारतीय बीमा विनियामक प्राधिकरण है जो कि क्या है, जो कि एक विनियामक इकाई है जो जिसका कार्य बीमा कंपनियों, पुनर्बीमा कंपनियों और बीमा मध्यवर्तियों को लाइसेंस प्रदान करना, उनके लाइसेंस के नवीनीकरण करने के संदर्भ में इसका मुख्य कार्य होता है। आईआरडीएआई ने जमानती बॉन्ड के मानदंडों को ढील प्रदान की है। इस कदम का उद्देश्य उत्पादों की उपलब्धता बढ़ाकर जमानती बीमा बाजार का विस्तार करना है। जमानती बीमा बाजार का विस्तार करने के लिए जमानती बॉन्ड के मापदंड को ढील दी है। तो इसके अंतर्गत जानेंगे कि जमानती बॉन्ड आखिर होता क्या है, जिसमें आईआरडीएआई के द्वारा यह ढील दी गई है। जमानती बॉन्ड वह बॉन्ड होता है जो एक त्रिपक्षीय अनुबंध है, जिसमें एक पक्ष जो उसमें जमानत करता है या सिक्योरिटी वाला होता है और दूसरा पक्ष प्रिंसिपल होता है, जिसके प्रदर्शन और दायित्वों के बीच तीसरे पक्ष ऑब्लिजेली को गारंटी देता है। इसमें एक पक्ष दूसरे पक्ष के प्रदर्शन या दायित्व के संदर्भ में तीसरे पक्ष को गारंटी देता है। यह बुनियादी ढांचा परियोजनाओं की जमानती व्यवस्था के रूप में कार्य करता है और साथ ही कॉन्ट्रैक्टर के साथ साथ मूलधन को भी सुरक्षा प्रदान करता है। इंश्योरेंस सिक्योरिटी बॉन्ड को बैंक गारंटी के बदले में लाया गया और इसे अप्रैल 2022 में बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण ने अनुमति दी हुई थी, इसके संदर्भ में आता है। नेक्स्ट आता है चिकित्सा और आरोग्य कल्याण पर्यटन के बारे में कि हाल ही में गृह मंत्रालय ने वीजा की एक नई श्रेणी आयुष वीजा बनाने की घोषणा की है। यह आयुष चिकित्सा प्रणालियों के तहत इलाज के लिए भारत में आने वाले विदेशी नागरिकों को सुविधा प्रदान करता है।
इससे संबंधित तथ्यों को देखा जाए तो वीजा मैनुअल 2019 में मेडिकल वीजा के तहत एक नया अध्याय आयुष वीजा को शामिल किया गया। यह भारतीय चिकित्सा प्रणालियों के उपचार से संबंधित है, जिसमें मेडिकल वैल्यू ट्रेवल को बढ़ावा मिलेगा। साथ ही यह पारंपरिक भारतीय चिकित्सा को वैश्विक बनाने में हमारे प्रयास को मजबूत करेगा। आयुष के संदर्भ में आपको बता देंगे कि आयुष आयुर्वेदिक योग, प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी, सिद्ध और होम्योपैथी के लिए एक संक्षिप्त शब्द होता है। इसमें अन्य पारंपरिक और गैर पारंपरिक स्वास्थ्य देखभाल प्रणालियां जैसे सोवा रिंगपा आदि भी इसके अंतर्गत शामिल हैं। डेटा बैंक के संदर्भ में देखा जाए कि ग्लोबल वेलनेस टूरिज्म के अनुसार भारत वेलनेस टूरिज्म में छप्पन मिलियन यात्राओं के साथ सातवें स्थान पर है और आयुष आधारित हेल्थ केयर और वेलनेस अर्थव्यवस्था में 2025 तक 70 बिलियन डॉलर तक बढ़ने का इसका अनुमान लगाया गया। आरोग्य और चिकित्सा पर्यटन के बारे में जाना जाए तो चिकित्सा पर्यटन एक ऐसा पद है जिसका उपयोग स्वास्थ्य सेवाओं की तलाश करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की आवाजाही का वर्णन करने के लिए किया जाता है। आरोग्य पर्यटन वो व्यक्ति होते हैं, मतलब कि वो पर्यटन होता है जो किसी व्यक्ति के कल्याण के लिए बनाए रखने और उसे बढ़ाने से जुड़ी यात्रा होती है, जिसे पर्यटन मंत्रालय के द्वारा चिकित्सा और आरोग्य के लिए एक राष्ट्रीय पर्यटन रणनीति और रोड मैप तैयार किया गया, जिसका उद्देश्य एक संस्थागत ढांचा प्रदान करना है, चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन के लिए परिवेश को मजबूत करना, एक ब्रांड विकसित करना या गुणवत्ता आश्वासन सुनिश्चित करना होता है। इस रणनीति के प्रमुख स्तंभों को देखा जाए तो इसमें एक online medical value travel portal स्थापित करके डिजिटलीकरण को सक्षम करना होता है और यह मेडिकल वैल्यू ट्रेवल के लिए एक पहुंच में वृद्धि भी करता है। संस्थागत ढांचे के लिए राष्ट्रीय चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन संवर्धन बोर्ड का भी गठन करना होता है, इसके संदर्भ में आता है। संबंधित सुर्खियों को देखा जाए तो प्रथम डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन को हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन और आयुष मंत्रालय ने गुजरात के गांधीनगर में प्रथम डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। इस सम्मेलन की थीम थी कि सभी के लिए स्वास्थ्य और कल्याण की ओर होना है, जिसका उद्देश्य साक्ष्य आधारित पारंपरिक पूरक एकीकृत चिकित्सा की क्षमता का दोहन करना है। यह डब्ल्यू एच ओ ने इस शिखर सम्मेलन में गुजरात घोषणा पत्र के रूप में आउटकम दस्तावेज जारी किए हुए हैं, इसके संदर्भ में आता है। Open network for digital commerce के बारे में हाल ही में open network for digital commerce के लिए नेटवर्क संचालन और अनुपालन प्रणाली प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया। Network operation and compliance system को हाल ही में ओ एन डी सी के द्वारा प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया। चलिए तो सबसे पहले जानते हैं कि ओ एन डी सी आखिर होता क्या है।
ओएनडीसी बाजार और समुदाय में नेतृत्व वाली पहल है। यह ओएनडीसी क्या है? यह बाजार और समुदाय के बीच एक नेतृत्व वाली पहल होती है जो कि एक खुला मार्केट है। यह केंद्रीय मध्यवर्ती आवश्यकताओं की समाप्त करता है और व्यापक पैमाने पर डिजिटल कॉमर्स बाजार में विस्तार को सक्षम बनाता है। यह व्यापक नवाचार को सक्षम भी बनाता है। ओएनडीसी क्या नहीं है, इसके संदर्भ में भी जान लेते हैं कि यह एक सरकारी विनियामकी निकाय नहीं है, यह एक एप्लीकेशन या प्लेटफॉर्म नहीं है, यह केंद्रीय मध्यवर्ती नहीं है और यह व्यवसाय के डिजिटलीकरण में मदद करने वाला एक माध्यम नहीं है। तो ओएनडीसी क्या है क्या नहीं है, इसके संदर्भ में ये बताया गया। इससे संबंधित तथ्यों को देखा जाए तो एनपीसीआई ने भारत बिल पे लिमिटेड ने एनओसीएस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया। यह जो प्लेटफॉर्म है यह रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक के मार्गदर्शन में विकसित किया गया। यह नेटवर्क प्रतिभागियों के धन को सुचारू, सुरक्षित और समय पर अंतरण करने में सक्षम बनाता है। यह प्लेटफॉर्म ओएनडीसी नेटवर्क पर किए गए लेन देन के समाधान और निपटान में सेवाएं प्रदान करता है और यह बैंकों, फिनटेक और ई कॉमर्स कंपनियों के साथ एकीकृत करेगा, जो कि बहुत ही जल्दी संचालित हो जाएगा। इसके संदर्भ में आता है। ओएनडीसी के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग ने इसे लॉन्च किया है, जिसका उद्देश्य कुछ बहुराष्ट्रीय कंपनियों के डिजिटल एकाधिकार को नियंत्रित करना है। साथ ही साथ यह डिजिटल और इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क पर वस्तुओं और सेवाओं के विनिमय के सभी पहलुओं के लिए अपने नेटवर्क को बढ़ावा देता है। ओएनडीसी पर ई प्लेटफॉर्म को एकीकृत करने का कार्य भारतीय गुणवत्ता परिषद को सौंपा गया। ओएनडीसी पर व्यापार संबंधी लेन देन के लिए खरीदार और विक्रेता एक ही प्लेटफॉर्म या एप्लीकेशन उपयोग की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये आपका एक प्रमुख इस क्षेत्र के संदर्भ में था। नेक्स्ट आता है आपका ऊर्जा क्षेत्र के बारे में, जिसके अंतर्गत पहला टॉपिक आता है राष्ट्रीय विद्युत ऊर्जा विद्युत योजना। हाल ही में केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण ने 2022 से 32 की अवधि के लिए राष्ट्रीय विद्युत योजना को अधिसूचित किया हुआ। केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण आखिर होता क्या है? यह एक बीमा विद्युत प्राधिकरण को विनियमित करना होता है। यह इसके संदर्भ में यह जो भी कार्य है उसके विनियमित करने और उसके समापन के संदर्भ में होता है, विद्युत प्राधिकरण के संदर्भ में। विद्युत अधिनियम 2003 के अधीन विद्युत क्षेत्र के विकास को विनियमित करने एवं निगरानी करने के संदर्भ में केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण की स्थापना की गई है। यह जो विद्युत अधिनियम 2003 के अधीन अंतर्गत विद्युत प्राधि केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण को राष्ट्रीय विद्युत नीति के अनुसार एक एनईपी या फिर राष्ट्रीय विद्युत नीति विद्युत योजना तैयार करनी होगी। साथ ही इस योजना को पाँच वर्ष के लिए एक बार अधिसूचित करना होगा और यह राष्ट्रीय विद्युत योजना पिछले पाँच वर्षों जो कि 2017 से 2022 की समीक्षा और अगले पाँच वर्षों जो कि 2022 से 2017 के लिए एक विस्तृत योजना और उससे पाँच वर्षों 2027 से 2032 हेतु एक संभावित योजना शामिल है। और पहली बार इसे दो में अधिसूचित किया गया था। चलिए तो जानते हैं एनईपी की मुख्य विशेषताओं के बारे में। ऊर्जा की बढ़ती मांग के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें बिजली की मांग लगभग चार दशमलव एक परसेंट सी ए जी आर से बढ़ी हुई है। दूसरा आता है कि इसमें 2026-27 में विद्युत की संभावित स्थापित क्षमता 610 गीगावाट रही है और सत्तावन दशमलव चार परसेंट का योगदान गैर जीवाश्म आधारित स्रोतों का होगा और मार्च 2022 में कुल विद्युत स्थापित क्षमता में गैर जीवाश्म आधारित स्रोतों का योगदान लगभग 40% होता है। कार्बन उत्सर्जन के संदर्भ में यह कोयला आधारित संयंत्रों से औसत सी ओ टू उत्सर्जन दर गिरावट देखी जा रही है। यह नवीनीकरण ऊर्जा स्रोतों के योगदान के संदर्भ में यह 2026-27 तक कुल एनर्जी मिक्स में नवीनीकरण ऊर्जा की कुल स्थापित क्षमता लगभग 35% होने का अनुमान है। ऊर्जा दक्षता और संरक्षण के संदर्भ में देखा जाए तो भारत में 2005 से 16 की अवधि में सकल घरेलू उत्पाद के उत्सर्जन की तीव्रता में 24% की कमी हुई है। इसके अलावा भारत अब 2005 के स्तर के मुकाबले 2030 तक उत्सर्जन तीव्रता में 45% की कमी लाने हेतु प्रतिबद्ध है। उत्सर्जन तीव्रता वस्तुतः आर्थिक गतिविधियों के दौरान ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन की माप होती है, जो आमतौर पर देश की जीडीपी की तुलना में उत्सर्जन के स्तर को इसके अंतर्गत मापा जाता है। चलिए तो जानते हैं इसके संदर्भ में 31 मार्च 2022 तक अखिल भारतीय स्थापित क्षमता मान को दिया गया है और 2031 मार्च 2022 तक नवीनीकरण ऊर्जा के अखिल भारतीय स्थापित मान को दिया गया है। नवीनीकरण ऊर्जा के स्रोत जो इसमें दिए गए हैं, ये जो सर्वाधिक रहे हैं, सबसे सर्वाधिक स्थान पर आते हैं आपके कोयला, दूसरे नंबर पर नवीनीकरण ऊर्जा के स्रोत, फिर आता है आपका ये, आ, गैस के बारे में, फिर लिग्नाइट, उसके बाद आपका परमाणु, फिर डीजल और इससे कम आता है, 1% से कम आता है। तो एक रेशियो दिया गया है कि आपका जो कोयला है वह 51% होता है, नवीनीकरण ऊर्जा क्षेत्र उनतालीस परसेंट, लिग्नाइट दो परसेंट, परमाणु दो परसेंट, गैस जो है छः परसेंट और डीजल जो है वह एक परसेंट से कम वैल्यू रखता है। 31 मार्च 2015 के 2022 के नवीनीकरण के डेटा को देखा जाए तो इसमें सौर ऊर्जा के संदर्भ में आती है चौंतीस परसेंट, बड़ी जल विद्युत परियोजनाओं के अंतर्गत आती है तीस परसेंट, पवन के संदर्भ में छब्बीस परसेंट और बायोमास में सात परसेंट और लघु जल विद्युत परियोजनाओं में तीन परसेंट आती है, जो कि कुल एक लाख छप्पन हजार छः सौ सात दशमलव नब्बे मेगावाट को कवर करती है। तो ये स्थापित बिजली जो कि क्षमता है उसके संदर्भ में आता है, ऊर्जा क्षमता के संदर्भ में। केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण के संदर्भ में समझा जाए तो इसकी जो स्थापना है वह विद्युत अधिनियम 2003 के तहत गठित एक सांविधिक संस्था है, जो कि विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करती है और इसकी स्थापना विद्युत अधिनियम 1948 के धारा तीन एक के तहत इसे गठित किया गया और उन्नीस सौ इक्यानवे से अंशकालिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया था और 1975 तक आते आते इसे अपग्रेड किया गया और इसे पूर्णकालिक निकाय बनाया गया और बाद में विद्युत अधिनियम 2003 की धारा 70 के औपचारिक रूप से इससे गठन का प्रावधान किया गया था।
इसका उद्देश्य विद्युत क्षेत्र के विकास को विनियमित और उसकी निगरानी करना होता है, जो कि देश की उपभोक्ताओं को पर्याप्त गुणवत्ता वाली एवं विश्वसनीय ट्वेंटी फोर टू सेवन विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित करेगा। इसकी संरचना को देखा जाए तो इसमें अध्यक्ष सहित चौदह सदस्य होते हैं, जो कि केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त अधिकतम आठ पूर्णकालिक सदस्य होते हैं। इनका कार्य केंद्र सरकार की राष्ट्रीय विद्युत नीति के संबंधित मामले पर सलाह देता है। यह विद्युत संयंत्रों, विद्युत लाइनों के तकनीकी मानक निर्धारित करता है। यह मीटर लगाने की शर्तें भी निर्धारित करता है और यह विद्युत उद्योग में कार्यरत व्यक्तियों के कौशल को बढ़ाने के उपायों को भी सुझाव देता है। इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली शुल्क या inter state transmission system charges के बारे में। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने अपतटीय पवन ऊर्जा, ग्रीन हाइड्रोजन और अमोनिया परियोजना पर अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली शुल्क से 25 वर्षों के लिए छूट देने का निर्णय लिया हुआ है। इससे संबंधित तथ्यों को देखा जाए तो इसमें सबसे पहले यह सरकार ने नई विद्युत योजना परियोजनाओं से उत्पादित विद्युत के पारेषण के लिए I S T S शुल्क या अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली शुल्क माफ करने का माफ करने का आदेश दिया है। अब तटीय पवन ऊर्जा प्रणालियाँ जल निकायों की निर्मित पवन चक्रियाँ हैं। ये पवन चक्कियाँ आमतौर पर महासागर के महाद्वीपीय शेल्फ में स्थापित की जाती है और इसे पवन ऊर्जा से विद्युत उत्पादन के लिए स्थापित किया जाता है। नवीनीकरण ऊर्जा स्रोतों का उपयोग कर जल से उत्पादित हाइड्रोजन को ग्रीन हाइड्रोजन कहा जाता है और ग्रीन हाइड्रोजन ग्रीन अमोनिया का उपोत्पाद होती है, जिसका उपयोग परिवहन और भंडारण वाहनों को में ऊर्जा के रूप में, पोत परिवहन ईंधन और ईंधन उर्वरक उत्पाद के रूप में किया जाता है। प्रमुख निर्णयों पर नजर डाली जाए तो इकतीस दिसंबर 2032 तक पहले चालू हो चुके अपतटीय पवन ऊर्जा परियोजनाओं के लिए I S T S शुल्क भुगतान में पूरी छूट दी गई है और यह छूट परियोजना चालू होने की तारीख से 25 वर्षों के लिए लागू होगी और 1 जनवरी 2023 से चालू परियोजनाओं को चरणबद्ध रूप से शुल्क देना होगा। यह नवीनीकरण ऊर्जा पंप, बैटरी स्टोरेज सिस्टम या किसी भी हाइब्रिड प्रणाली का उपयोग करके ग्रीन हाइड्रोजन या ग्रीन अमोनिया के उत्पादन करने वाली यूनिट्स को I S T S भुगतान से पूरी छूट दी जाएगी, जो कि इकतीस दिसंबर 2030 तक या उसके पहले शुरू की गई परियोजनाओं में इस छूट के लिए पात्र होंगे और इकतीस दिसंबर 2030 के बाद परियोजनाओं को चरणबद्ध रूप से I S T S शुल्क देना होगा। इसके संदर्भ में आता है। अब आता है विद्युत क्षेत्र के लिए शुरू की गई पहलों के संदर्भ में। पहली आती है विद्युत क्षेत्र में सुधार के लिए राज्यों को वित्तीय प्रोत्साहन के संदर्भ में कि वित्त मंत्रालय ने विद्युत क्षेत्र में सुधार के लिए राज्यों को उनकी सालाना सकल राज्य सकल घरेलू उत्पाद के लिए 0.25 से 0.5% के अतिरिक्त ऋण या लेने की अनुमति दी हुई है। इस पहल की घोषणा केंद्रीय बजट 2021-22 में चार वर्ष की अवधि, जो कि 21-22 से 24-25 के लिए की गई थी।
राज्यों द्वारा पात्रता को पूरा किए जाने के लिए अनिवार्य सुधार देखते हैं, जिसके अंतर्गत पहला आता है आपका राज्य सरकार के डिस्कॉम्स के घाटे के लिए उचित वित्तीय जवाबदेही व्यवस्था को लागू किया जाना चाहिए। दूसरा आता है विद्युत क्षेत्र के वित्तीय मामलों की रिपोर्टिंग में दक्षता होना। तीसरा आता है वित्तीय और ऊर्जा संबंधी लेखाओं का समय पर प्रस्तुतिकरण तथा समय पर लेखा परीक्षा करना। चौथा आता है कानूनी और विनियामकीय आवश्यकताओं का पालन करना होता है। तो इसके संदर्भ में ये प्रमुख योजनाएं आती हैं जो कि इसकी पात्रता को पूरा करती हैं। मार्केट कपलिंग के बारे में, मार्केट कपलिंग जो है वह विद्युत मंत्रालय, केंद्रीय विद्युत मंत्रालय को विद्युत एक्सचेंजों में मार्केट कपलिंग की प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया है। इसका उद्देश्य अलग अलग विद्युत एक्सचेंजों में एक समान कीमतें बनाए रखना है। आखिर मार्केट कपलिंग होती क्या है, जिसके अंतर्गत इसमें कहा गया है कि विद्युत एक्सचेंजों में समान कीमतें बनाए रखेगा और केंद्रीय विद्युत मंत्रालय के द्वारा इस प्रक्रिया को शुरू किया गया। मार्केट कपलिंग से आशय सरकार के स्वामित्व में एकल पावर ट्रेडिंग इकाई की स्थापना करना होता है, जिसके तहत देश के सभी विद्युत एक्सचेंजों में खरीद और बिक्री संबंधी बोलियों को एकीकृत किया जाएगा और फिर इनका मिलान करके विद्युत के एक समान मूल्य या मार्केट क्लियरिंग प्राइस का निर्धारण किया जाएगा। वर्तमान में भारत के तीन पावर एक्सचेंज में अलग अलग एमसीपीज हैं। ये तीन पावर एक्सचेंज में इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड आता है, दूसरा पावर एक्सचेंज इंडिया लिमिटेड और तीसरा आता है हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज लिमिटेड होता है। वर्तमान में आईएक्स का विद्युत बाजार में एकाधिकरण है क्योंकि यह विद्युत बाजार में इसकी हिस्सेदारी लगभग नब्बे परसेंट होती है। मार्केट कपलिंग क्या मार्ग प्रशस्त करता है किसके संदर्भ में? पहला तो आता है मार्केट बेस्ड इकोनॉमी डिस्पैच तंत्र को अपनाकर एक राष्ट्र एक ग्रिड एक फ्रिक्वेंसी एक कीमत फ्रेमवर्क को लागू किया जा सकता है। यह मार्केट बेस्ड इकोनॉमिक डिस्पैच तंत्र में राज्य के भीतर और राज्यों के बीच दोनों स्तरों पर बिजली के संपूर्ण वार्षिक खपत को पूरा करने के लिए केंद्रीकृत शेड्यूलिंग की परिकल्पना की गई है। नेक्स्ट आता है विद्युत उपभोक्ताओं के अधिकार संशोधन नियम 2023 के बारे में। यह केंद्र सरकार के द्वारा केंद्रीय विद्युत उपभोक्ता के अधिकार नियम 2020 में संशोधन किया गया। इन नियमों में उपभोक्ताओं को विश्वसनीय सेवाएं और गुणवत्तापूर्ण विद्युत आपूर्ति प्रदान करने के लिए सरकार द्वारा इसे अधिसूचित किया गया था। इन नियमों का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि यह विद्युत के नए कनेक्शन, रिफंड और अन्य सेवाएं समयबद्ध तरीके से प्रदान की जाएंगी। यह उपभोक्ता अधिकारों का जानबूझकर उल्लंघन करने पर सेवा प्रदाताओं पर जुर्माना लगाया जाएगा और इसके साथ ही उपभोक्ताओं को मुआवजा भी प्रदान किया जाएगा। विद्युत मंत्रालय ने अब निम्न बदलाव के लिए विद्युत संशोधन नियम 2023 को पेश किया हुआ है। बदलाव और संबंधित तथ्य के संदर्भ में देखा जाए तो टाइम ऑफ द डे या टीओडी प्रशुल्क की शुरुआत के संदर्भ में, इसमें पूरे दिन हर देर समय बिजली के लिए एक ही दर पर शुल्क वसूलने के बजाय बिजली की कीमत में समय विशेष के अनुसार अलग अलग होगी। यह सौर घंटों के दौरान बिजली टैरिफ में 20 परसेंट कम होगा, जबकि अधिक खपत वाले घंटों के दौरान यह 10 से 20 परसेंट से अधिक होगा। इससे उपभोक्ता अपने बिजली का बिल कम कर सकेंगे, साथ ही यह विद्युत प्रणाली को संसाधनों का अधिक कुशलता से उपयोग करने में भी मदद मिलेगी। स्मार्ट मीटरिंग के प्रावधान में संशोधन किया जाए तो स्मार्ट मीटर लगाने के बाद लगाने की तिथि से पहले की अवधि के लिए स्मार्ट मीटर में दर्ज की गई अधिकतम मांग के आधार पर उपभोक्ता पर कोई दंडात्मक शुल्क नहीं लगाया जाएगा। नेक्स्ट आता है high priced day ahead market and surplus power portal. इस पोर्टल को केंद्रीय विद्युत मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया। इस पोर्टल का उद्देश्य सीजन में पीक डिमांड के दौरान बिजली की अधिक उपलब्धता सुनिश्चित करना है। यह विद्युत वितरण कंपनियों ब्लॉक टाइम दिन या महीने के आधार पर पोर्टल पर अपने अधिशेष विद्युत के आंकड़े दर्शा सकेगी। जिन डिस्कॉम को बिजली की जरूरत है वो अधिशेष बिजली की मांग कर सकेंगे और इससे डिस्कॉम पर फिक्स्ड कॉस्ट का बोझ कम होगा और उपलब्ध उत्पादन क्षमता का उपयोग किया जा सकेगा। फिक्स्ड कॉस्ट जो है वह एक प्रकार का व्यय है जो बिक्री या उत्पादन की मात्रा बढ़ने या घटने नहीं देता है। राष्ट्रीय गैस ग्रिड के बारे में, यह जो गैस ग्रिड है इसकी इसे बरौनी गुवाहाटी पाइपलाइन के बिहार हिस्से निर्माण कार्य पूरा हो गया है। यह बिहार को राष्ट्रीय ग्रिड से जोड़ेगा। चलिए तो जानते हैं प्राकृतिक गैस के बारे में। यह प्राकृतिक गैस उन गैसों का मिश्रण होता है जो कि मीथेन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि से युक्त हाइड्रोकार्बन से भरपूर होती है। यह प्राकृतिक गैस के भंडार में पृथ्वी के अंदर गहराई में कोयले और कच्चे तेल जैसे अन्य ठोस और तरल हाइड्रोकार्बन संस्तर के निकट पाए जाते हैं। यह मूल रूप से उपयोग नहीं किया जाता है, यह संसाधित कर खपत के लिए स्वच्छ ईंधन में परिवर्तित किया जाता है। भारत में 2030 तक भारत के प्राथमिक ऊर्जा मिश्रण में प्राकृतिक गैस की हिस्सेदारी 6.5 परसेंट से बढ़ाकर 15 परसेंट करने का लक्ष्य है, जो कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के विषय के संदर्भ में या संघ सूची के विषय के अंतर्गत आता है। राष्ट्रीय ग्रिड के बारे में, राष्ट्रीय ग्रिड केंद्र में देश के प्राकृतिक गैस की आपूर्ति और मांग के सभी प्रमुख केंद्रों को जोड़ने के लिए एक राष्ट्रीय ग्रिड की शुरुआत की गई है। यह प्राकृतिक गैस का यह पाइपलाइन नेटवर्क तैंतीस हजार सात सौ चौंसठ किलोमीटर लंबा है। इसे पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस विनियामक बोर्ड के अंतर्गत शुरू किया गया। चलिए तो जानते हैं पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस प्राणी विनियामक के बारे में। यह बोर्ड जो है इसकी स्थापना पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस विनियामक बोर्ड अधिनियम 2006 के अंतर्गत की गई है। इसका उद्देश्य पेट्रोलियम, पेट्रोल उत्पादों, प्राकृतिक गैस से संबंधित विशिष्ट गतिविधियों से संलग्न उपभोक्ताओं और संस्थाओं के हितों की रक्षा करना और प्रतिस्पर्धी बाजार को बढ़ावा देना होता है। यह पेट्रोलियम उत्पाद से जुड़े पाइपलाइन के निर्माण एवं भारत में प्राकृतिक गैस के व्यापार हेतु गैस एक्सचेंज की भी देखरेख करता है। इसे भौगोलिक क्षेत्रों में गैस सिटी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के विकास के लिए संस्थानों को प्राधिकृत करने का अधिकार प्राप्त है और यह पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अधीन एक कार्यरत इकाई आता है, इसके अंतर्गत आता है। यहाँ पर ये टॉपिक फिनिश होता है। अब इस श्रृंखला का आपका लास्ट टॉपिक, मतलब कि इस श्रृंखला के साथ साथ यह मैगजीन का लास्ट टॉपिक है, जो कि व्यवसाय, नवाचार और उद्यमशीलता है।
इसमें पहला आता है कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व या कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। हाल ही में कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय ने अपनी मासिक समाचार पत्र में सीएसआर बारे में जानकारियाँ साझा की है। चलिए तो जानते हैं सीएसआर के बारे में आखिर होता क्या। सीएसआर को सरकार के निम्नलिखित रूप से व्यापक रूपरेखा प्रदान की गई है, जिसमें कहा गया है कि कंपनी अधिनियम 2013 के धारा 135 में सीएसआर से संबंधित प्रावधान शामिल है। कंपनी अधिनियम 2013 की अनुसूची 7 में सीएसआर के तहत कंपनी द्वारा किए जाने वाले कार्यों को बताया गया है। जिन कंपनियों के सीएसआर लागू होते हैं वह पिछले तीन वित्तीय वर्षों और निवल लाभ का न्यूनतम दो परसेंट सीएसआर गतिविधियों को खर्च करना होता है और ऐसी कंपनियां जिनके लिए सीएसआर अनिवार्य है वह उनके लिए सीएसआर की गतिविधियों का विवरण वार्षिक रूप से एमसीए 21 रजिस्ट्री दर्ज कराना अनिवार्य होता है। 22 जनवरी 2021 से सीएसआर से संबंधित प्रावधानों के गैर अनुपालन को एक नागरिक भूल के रूप में अधिसूचित किया गया है, जिसमें निम्नलिखित कोष, निधि या फंड के लिए योगदान को सीएसआर व्यय के रूप में स्वीकार किया जाता है, जिसके अंतर्गत आता है स्वच्छ भारत कोष, स्वच्छ गंगा निधि, प्रधानमंत्री राहत कोष, आपात स्थिति में प्रधानमंत्री नागरिक सहायता और राहत कोष आते हैं। तो इसके संदर्भ में ये आता है। सीएसआर से निम्नलिखित मानकों के तहत आने वाली कंपनियों पर यह लागू होते हैं, जैसे पाँच करोड़ रुपया उससे अधिक वाला निवल लाभ हो, पाँच सौ करोड़ या उससे अधिक वाला नेटवर्थ हो और एक हज़ार करोड़ या उससे अधिक वाला टर्नओवर हो। तो ऐसे सिचुएशन पर सीएसआर को लागू किया जाता है। तो ये प्रमुख सिचुएशन आती है। नेक्स्ट आता है कि सीएसआर खर्च के रुझान को देख लेते हैं कि सीएसआर का खर्च के कहाँ कहाँ होता है। 2014-15 की तुलना में सीएसआर खर्च जो है उसमें 150% की वृद्धि देखी गई, जो कि भारत की वैश्विक जलवायु प्रतिबद्धताओं के कारण पर्यावरणीय क्षेत्र में दोगुना हो गया है। सीएसआर के तहत 18,000 से अधिक कंपनियों ने 26,000 करोड़ रुपए का निवेश किया है और स्वच्छ गंगा निधि, पेयजल, स्लम क्षेत्र विकास के कारण स्वच्छता पर भी खर्च बढ़ा हुआ है। कुल खर्च में उनतीस दशमलव पाँच परसेंट और चौबीस दशमलव पाँच परसेंट खर्च क्रमशः स्वास्थ्य और शिक्षा क्षेत्र पर किया गया है और सीएसआर की शुरुआत के बाद ही टेक्नोलॉजी इंक्यूबेटर्स पर जीरो दशमलव एक परसेंट से कम खर्च हुआ है। चलिए तो जानते हैं कंपनी नीति या आ, कंपनी सीएसआर संशोधन नीति 2001 के बारे में। यह जो नीति है इसे सीएसआर के तहत तीन वित्तीय वर्षों में 10 करोड़ या उससे अधिक रुपए के खर्च करने वाली कंपनियों के लिए एक स्वतंत्र एजेंसी द्वारा प्रभाव मूल्यांकन करने का प्रावधान किया गया। इसके तहत खर्च न की गई सीएसआर रा, राशि के अनिवार्य हस्तांतरण का प्रावधान किया जाता है, जिसके तहत यह प्रावधान किया गया है कि एक वित्तीय वर्ष में किसी कंपनी के सीएसआर के सीएसआर गतिविधियों में प्रशासनिक व्यय का हिस्सा इसके कुल व्यय में पाँच परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए।
चालू परियोजनाओं के संदर्भ में यह एक ऐसी परियोजनाएं होती है, बहु परिवर्षीय परियोजनाएं होती हैं जिनकी अवधि तीन वर्ष से अधिक होती है और यह वित्तीय वर्ष में शामिल नहीं की जाती और जिनकी परियोजना को शुरू किया जाता है। कंपनी नियम संशोधन 2022 के संदर्भ में देखा जाए तो यह खर्च ना की गई सीएसआर की राशि को सीएसआर समिति के गठन का प्रावधान करता है। यह सामाजिक प्रभाव आकलन की लागत में सीएसआर व्यय माना जाता है। यह लागत चालू वित्त वर्ष के लिए कुल सीएसआर व्यय का दो परसेंट तथा पचास लाख रुपए जो भी अधिक हो से अधिक नहीं होगा। भारत में कॉरपोरेट गवर्नेंस के लिए फ्रेमवर्क के संदर्भ में देखा जाए तो यह कंपनी अधिनियम 2013 में यह बोर्ड और उसके बोर्ड लेखा परीक्षकों समितियों के गठन, वित्तीय विवरणों में किए जाने वाले प्रकटीकरण आदि को अनिवार्य करता है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय के बोर्ड के संदर्भ में देखा जाए तो यह सूचीबद्ध कंपनियों में कॉरपोरेट गवर्नेंस की निगरानी और उनका विनिमय करता है। Institute of chartered accountant of India के संदर्भ में देखा जाए तो यह वित्तीय डेटा के प्रकटीकरण से जुड़े मार्गदर्शन के लिए दिशा निर्देश मानक जारी करता है। भारतीय कंपनी सचिव संस्थान यह मुख्य रूप से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की बैठकों और जनरल मीटिंग के संदर्भ में सचिव स्तरीय मानक जारी करता है। कॉरपोरेट कर मंत्रालय यह कानून के अनुसार कॉरपोरेट क्षेत्र में कामकाज को भी नियमित करता है। तो एक भारत में कॉरपोरेट गवर्नेंस के संदर्भ में फ्रेमवर्क दिए गए। नेक्स्ट आता है अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र या पर भारतीय कंपनियों के बारे में कि हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री ने कहा है कि भारतीय कंपनियां अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा में सूचीबद्ध हो जाएंगी। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा आखिर होता क्या है, इनके बारे में जानते हैं। यह एक ग्रह देश की अधिकारिता से बाहर के ग्राहकों को सेवा प्रदान करती है। ये ऐसे केंद्र सीमा पार वित्त, वित्तीय उत्पादों और सेवाओं के प्रवाह का प्रबंधन करती है, जिसमें फंड जो पटाने, परिसंपत्तियों का प्रबंधन करने, वैश्विक पोर्टफोलियो का विविधीकरण करने, धन प्रबंधन करने, उनसे सहायक सेवाएं प्रदान करता है। इसके संदर्भ में आता है। तो हाल ही में वर्तमान में जो भारतीय कंपनियां उसके घरेलू स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध बिना अपनी प्रतिभूतियों को सीधे विदेशी स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध नहीं कर सकती है। और वर्ष 2020 में इस तरीके से केंद्र सरकार ने कंपनी अधिनियम में संशोधन तो किया था, लेकिन इस प्रक्रिया में भारतीय कंपनियों ने अपनी प्रतिभूतियों को सीधे विदेशी स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध करने की अनुमति दी गई थी। वर्तमान में भारतीय कंपनियां अमेरिकी डिपॉजिटरी रिसीप्ट और ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट के जरिए ही विदेशों से धन जुटा सकती हैं। अब डिपॉजिट रिसिप्ट क्या होती है? यह एक ऐसा साधन होती है जिनमें घरेलू कंपनियां देश के बाहर धन जुटाने के लिए उपयोग करती हैं और भारतीय कंपनियां अपने शेयरों को लिए एक विदेशी कंपनी को जारी करती है, जो इन शेयरों के बदले कंपनियों को डिपॉजिटरी रिसिप्ट प्रदान करता है। जीडीआर और एडीआर का जो उपयोग है वह दोनों का उपयोग विदेशी बाजार में धन जुटाने के संदर्भ में होता है, जिसमें एडीआर का व्यापार अमेरिकी स्टॉक एक्सचेंज से होता है, जबकि जो जीडीआर का व्यापार है वह यूरोपीय एक्सचेंज से होता है। तो यूरोपीय एक्सचेंज के अंतर्गत आता है, तो यह इसके संदर्भ में दिया गया। अब आता है कि अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा प्राधिकरण के संदर्भ में, जिसकी स्थापना जो है वह 2020 में की गई थी, जो कि वित्तीय सेवा प्राधिकरण अधिनियम 2019 के तहत, जिसका मुख्यालय गुजरात में गिफ्ट सिटी गांधीनगर में है। इसका कार्य है कि यह भारत में आईएफएससी के वित्तीय उत्पादों, वित्तीय सेवाओं, वित्तीय संस्थानों के विकास और विनिमय को एकीकृत प्राधिकरण प्रदान करना और वर्तमान में गिफ्ट आईएफएससी भारत में पहला अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र है, तो इसके संदर्भ में आता है। अब आता है प्रतिस्पर्धा संशोधन अधिनियम 2023 के बारे में कि केंद्र सरकार ने प्रतिस्पर्धा संशोधन अधिनियम 2023 को लागू करके इसमें कई प्रावधानों को अधिसूचित किया, जिसके जरिए 2002 के प्रावधान में संशोधन किए। तो सबसे पहले जान लेते हैं 2002 के संदर्भ में कि इस अधिनियम में एक अधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यवहार व्यापार व्यवहार अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ की यह जगह ली हुई थी। प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का गठन किया गया और यह अधिनियम प्रतिस्पर्धा रोधी समझौतों तथा बाजार या कॉरपोरेट जगत में मजबूत स्थिति के दुरुपयोग को रोक लगाता है। इसके अलावा इस अधिनियम में यह समुच्चयों के विनिमय का भी प्रावधान करता है और यह अधिनियम ऐसे कॉम्बिनेशन या समुच्चयों, मतलब कि वह क्षेत्र जहाँ पर यह प्रतिस्पर्धा संशोधन अधिनियम में आ, में जो उद्यमों और विलय, खरीद या अधिग्रहण या समामेलन इसके अंतर्गत शामिल होता है, इस तरीके के कॉम्बिनेशन के संदर्भ में यह रोक लगाता है और जिनका भारत में प्रतिस्पर्धा पर वास्तविक रूप से नकारात्मक प्रभाव पड़ता है या पड़ने की संभावना होती है, तो इस संदर्भ में आता है। अधिनियम में संशोधित जो परिभाषाएं आई हुई है, जिसमें अंतर्गत कॉम्बिनेशन या समुच्चयों की परिभाषा में संशोधन किया गया है कि यह प्रतिस्पर्धा संशोधन अधिनियम 2000 करोड़ रुपए के अधिक मूल्य के लेन देन वाले कॉम्बिनेशन की परिभाषा का विस्तार किया गया है, जिसमें उद्यमों का विलय, खरीद और अधिग्रहण का समामेलन किया गया है। कॉम्बिनेशन की मंजूरी की समय सीमा में कमी की गई है, जो कि 210 दिन से घटाकर 150 दिन कर दी गई है, जिसमें अनिवार्य रूप से कहा गया है कि यह किसी कॉम्बिनेशन को लेकर 30 दिनों के भीतर प्रथम दृष्टि से राय व्यक्त करता है और ऐसा नहीं होने पर समुच्चय को अनुमोदित या मंजूरी पाना जाएगा। हब एंड स्पोक अरेंजमेंट को शामिल करने के लिए व्यापारिक संघों के दायरे का विस्तार किया गया है, जिसमें कई कंपनियां समान या एक जैसी व्यावसायिक गतिविधियों में शामिल नहीं होती और यदि ऐसी कंपनियां हब एंड स्पोक अरेंजमेंट के लिए किसी समझौते में शामिल होती है या शामिल होने की इच्छुक होती है तो उसे कार्टेलाइजेशन या ऊपरी स्तर पर मिलीभगत या संघ बनाकर प्रतिस्पर्धा रोधी कार्य करने के लिए उनको एक उत्तरदायी ठहराया जाता है। शिकायत निवारण और दंड जुर्माना संबंधी प्रावधान को देखा जाए तो पहले नंबर पर आता है शिकायत करने की समयावधि। जिस दिन कोई प्रतिस्पर्धा प्रतिस्पर्धा रोधी कार्य हुआ है तो उसके बारे में पता चलता है कि उस दिन से लेकर अगले तीन साल के भीतर सीसीआई के समक्ष प्रतिस्पर्धा रोधी आचरण के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। हालांकि सीसीआई चाहे तो इस समयावधि का पालन न करने वाले शिकायतकर्ता को विलंब करने के लिए क्षमा पर शिकायत दर्ज करा सकता है।
जुर्माने की राशि में वृद्धि के संदर्भ में क्या झूठे बयान देने या महत्वपूर्ण सूचनाओं को छिपाने के लिए जुर्माना को एक करोड़ रुपए से बढ़ाकर पाँच करोड़ रुपए कर दिया गया है। वैश्विक टर्नओवर के आधार पर जुर्माना लगाया गया है, जिसमें मजबूत स्थिति बनाने के लिए दोषी व्यक्ति को उसके वैश्विक टर्नओवर के आधार पर दंड दिया जाएगा। अपराधों का समन किया जाएगा, जिसमें प्रतिस्पर्धा अधिनियम में एक नया प्रावधान जोड़कर कुछ अपराधों के समन की अनुमति दी गई है, जिसमें समन यह दर्शाता है कि जिस व्यक्ति के साथ अपराध किया गया है वह उसे आरोपी से कुछ मुआवजा प्राप्त किया जाए। कुछ अपराधों का डिक्रिमिनलाइजेशन भी किया गया है, जिसके अंतर्गत प्रतिस्पर्धा संशोधन में कुछ अपराधों के लिए कैद की सजा में आर्थिक दंड में बदल दिया है कि प्रतिस्पर्धा रोधी समझौते के संबंध में सीसीआई के आदेशों और महानिदेशकों के निर्देशों का पालन नहीं करना है। यह बाजार या कॉरपोरेट जगत में मजबूत स्थिति का दुरुपयोग करेगा। माफी के प्रावधान के संदर्भ में कि अगर कार्टेल की जांच में शामिल कोई पक्ष किसी संभावित उल्लंघन या किसी अन्य अज्ञात कार्टेल का सही या बड़ा खुलासा करता है तो सीसीआई को यह अधिकार है कि वह तहकीकात किए जा रहे कार्टेल को कम दंड दे। सीसीए सीए सीए के अन्य प्रावधान को देखा जाए तो इसमें पहला आता है निपटान और प्रतिबंधात्मक तंत्र, जो कि सीएए के तहत प्रतिस्पर्धा विरोधी समझौते के आधार पर सीसीआई द्वारा उद्यमों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की जा सकती है। इसमें महानिदेशक की नियुक्ति के संदर्भ में यह केंद्र सरकार की पूर्व मंजूरी से सीसीआई द्वारा की जाएगी, जबकि पहले यह शक्ति केंद्र सरकार के पास थी। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के संदर्भ में इस प्रतिस्पर्धा आयोग की स्थापना 2003 में की गई। यह आयोग प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 में एक वैधानिक निकाय के रूप में इसे स्थापित किया गया। इसको सौंपे गए कार्यों में आता है कि यह प्रतिस्पर्धा पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाली प्रथाओं को समाप्त करता है, प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने से उसे बनाए रखता है, उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करता है, बाजार में भारत में बाजार के करने की स्वतंत्रता सुनिश्चित करता है। यह कॉरपोरेट मंत्रालय के अंतर्गत आता है, जिसमें एक अध्यक्ष और दो से छह सदस्य होते हैं और इसके अध्यक्ष एवं सदस्यों का जो कार्यकाल है वह पाँच साल या छः पैंसठ वर्ष की आयु के अंतर्गत होता है, जो कि पुनर्नियुक्ति के पात्र होते हैं। नेक्स्ट आता है अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा नेटवर्क के बारे में। यह जो नेटवर्क है सीसीआई पहली बार आईसीएन संचालन समूह का सदस्य बना है। सीसीआई में दो साल के लिए यह होगी और इसमें एक सौ चालीस प्रतिस्पर्धा प्राधिकरणों की एक विशिष्ट लेकिन अनौपचारिक नेटवर्क होता है, जो कि आईसीएन कमीशन दुनिया भर में प्रतिस्पर्धा नीति के बेहतर मानकों और प्रक्रियाओं को बढ़ावा देना और इसके मार्गदर्शन में शीर्ष निकाय यानी कि 118 सदस्यों वाले संचालन समूह द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट आता है जन विश्वास प्रावधानों के विधेयक 2023 के बारे में। हाल ही में संसद ने जनविश्वास संशोधन विधेयक 2023 को पारित किया है। इस विधेयक का उद्देश्य जो है वह ईज ऑफ लिविंग एवं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देना होता है। विधेयक के मुख्य बिंदुओं पर नजर डाली जाए तो इसमें देखा गया है कि इस विधेयक को बयालीस केंद्रीय कानूनों के दायरे में आने वाले एक सौ तिरासी प्रकार के कृत्यों को गैर आपराधिक बना दिया है। कई जुर्माने को पेनल्टी में बदल दिया गया है, जिसका अर्थ होता है कि सजा देने के लिए न्यायिक अभियोजन आवश्यक नहीं है। भारतीय डाकघर अधिनियम उन्नीस अठारह सौ अंठानवे में वर्णित सभी प्रकार के अपराधों एवं दंडों के संशोधन को समाप्त कर दिया गया है। कुछ विशेष अधिनियमों, विभिन्न अपराधों के लिए जुर्माने, दंड की समय सीमा पर समीक्षा का प्रावधान किया गया है। शिकायत निवारण अपीलीय तंत्र के परिवर्तन किए गए हैं, जिसमें कुछ कानूनों के तहत दंड निर्धारित करने के लिए एक से अधिक निर्णय वाले अधिकारियों की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है, जिसमें सिनेमेटोग्राफ अधिनियम उन्नीस सौ बावन, पर्यावरण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, मर्चेंट शिपिंग अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन आदि इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है प्राइस ट्रांसफर प्राइसिंग के बारे में। ट्रांसफर प्राइस प्राइसिंग जो है वो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले में भारत में ट्रांसफर प्राइसिंग संबंधी विवादों को हल करने के दृष्टिकोण को बदल दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटक हाई कोर्ट के एक पुराने फैसले को खारिज किया, जिसमें हाई कोर्ट ने कहा था कि ट्रांसफर प्राइसिंग संबंधी मामले को आई टी ए टी द्वारा आर्म्स लेंथ प्राइस का निर्धारण अंतिम होगा और जो कि न्यायिक जांच के अधीन लाया जा सकता है। भारत में ट्रांसफर प्राइसिंग और ए एल पी प्रावधान आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अध्याय दस में शामिल है, जो कि आर्म लेंथ प्राइस का निर्धारण एसेसिंग ऑफिसर द्वारा किया जाता है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया गया है कि यह आयकर अधिनियम में शामिल ट्रांसफर प्राइसिंग संबंधी प्रावधानों के दायरे से बाहर निर्धारित किसी भी ए एल पी को विकृत या अन्यायपूर्ण माना जाता है और ऐसे मामले में अधिकरण का निर्णय अंतिम नहीं होता है और ऐसे मामले में भारतीय राजस्व अधिकारी करदाताओं दोनों के लिए आई टी ए टी के निर्णय के बाद हाई कोर्ट जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को अन्य मुद्दों के समान ही भारत में ट्रांसफर प्राइसिंग संबंधी मुद्दों को फिर से सुर्खियों में ला दिया है। चलिए तो जानते हैं आई टी ए टी या इनकम टैक्स एपलेट ट्रिब्यूनल या आयकर अपीली प्राधिकरण के बारे में। यह जो अधिकरण है यह उन्नीस सौ इकतालीस में एक अर्ध न्यायिक निकाय के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। यह प्रत्यक्ष कर अधिनियमों के तहत दाखिल अपीलों का निपटान करता है। यह आई टी ए टी द्वारा दिए गए निर्णय अंतिम होते हैं, जिसमें हाई कोर्ट में अपील तभी की जाती है जब किसी कानून प्रश्न या उलझनों का समाधान करना हो। शुरुआत में दिल्ली, कोलकाता, मुंबई संस्थान में तीन पीठें हैं और यह पीठों की संख्या में उत्तरोत्तर वृद्धि हुई है, जिसमें वर्तमान में आई टी ए टी की कुल तिरसठ पीठें काम कर रही हैं, जिसमें यह सत्ताईस केंद्रों में कार्यरत है। इसके संदर्भ में आता है ट्रांसफर प्राइसिंग के बारे में। यह एक लेखांकन की विधि होती है जिसकी सहायता से बड़े-बड़े उद्यमों एवं कंपनियों में अलग-अलग अंगों जैसे डिवीजन, सहायक कंपनियों या संबद्ध कंपनियों में आदान प्रदान की जाने वाली वस्तुओं एवं सेवाओं में कीमतों का निर्धारण किया जाता है, जो अपने रूल्स में इसकी अनुमति देती है। आर्म्स लेंथ सिद्धांत, यह वो सिद्धांत होता है जो कंपनी द्वारा अपनी सहायक या संबद्ध कंपनी या इकाई में वस्तु एवं सेवाओं की खरीद के लिए भुगतान की जाने वाली कीमतें वैसी ही होनी चाहिए जैसा किसी कंपनी या खरीदते समय भुगतान किया जाता है उसे आर्म्स लेंथ प्राइस कहा जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार पक्षकार एक दूसरे से संबद्ध कानूनी संस्था है जिनके बीच होने वाले लेन देन के लिए किसी भी तरीके से मूल्य को कम या एडजस्ट नहीं किया जाना चाहिए और विशेष कोई शर्त नहीं लगाई जाती है जिसका उद्देश्य कर आधार के क्षरण या कम टैक्स वाले देशों या क्षेत्राधिकार के लाभ को ट्रांसफर करने से रोक लगाना है। यह जो है इसमें ये जो यूएसए बैंक के संदर्भ में दिखाया, एबीसी बैंक बताया गया है यूएसए का, और ये नीदरलैंड का बैंक है, जो कि यदि दोनों के बीच सहमति कीमत उचित मूल्य के रूप में हो तो उसे आर्म्स लेंथ कहा जाएगा, जो कि एक दूसरे के संदर्भ में, मतलब कि कीमतों का जब उचित मूल्य के संदर्भ में हो तो एक दूसरे से यह समझौता करेगी। इस तरीके की ये प्रक्रिया होगी जिसमें कीमतों का निर्धारण होगा और खरीदने के समय किस तरीके का भुगतान किया जाएगा वह कंपनी पर डिपेंड करेगा। तो यह जो प्रक्रिया है उसे आर्म्स लेंथ कहा जाता है। नेक्स्ट आता है वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 के बारे में। वैश्विक विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक संगठन द्वारा वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 को जारी किया गया है, जिसमें भारत की रैंक 40वीं है। वैश्विक नवाचार सूचकांक के सरकारों के लिए अपने अपने देशों में सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में होने वाले नवाचार आधारित बदलाव के आकलन का एक विश्वसनीय तरीका होता है, जो कि Cornell University, Institute Business School और डब्ल्यू आई पी ओ को संयुक्त रूप से प्रतिवर्ष जारी किया जाता है। नवाचार को मापने के मानदंड को देखा जाए तो इनपुट स्तंभ के संदर्भ में आता है संस्थान, मानव पूंजी अनुसंधान, बुनियादी ढांचा, बाजार की स्थिति, व्यवसाय की स्थिति आती है। आउटपुट स्तंभ के अंतर्गत आता है ज्ञान और प्रौद्योगिकी आउटपुट, रचनात्मक आउटपुट आता है। सूचकांक के मुख्य बिंदु को देखा जाए तो स्विट्जरलैंड लगातार तेरहवें स्थान पर आता है, तेरहवें वर्ष पहले स्थान पर रहा है। और भारत की नवाचार की स्थिति को देखा जाए तो भारत निम्न मध्य आय वाले देशों में अग्रणी देश है और जो कि स्थिर बना हुआ है। और भारत ने तेरहवें नवाचार में बहुत बेहतर प्रदर्शन करने में कीर्तिमान बनाया हुआ है, जिसमें भारत ने 2022 में चौथी रैंक, यूनाइटेड किंगडम ने पांचवीं को छोड़ते हुए जर्मनी तीसरे में केवल एक रैंक पीछे हो गया। और शीर्ष 10 टेक्नोलॉजी क्लस्टर में भारत के चार क्लस्टर, जिसमें बेंगलुरु, दिल्ली, चेन्नई और मुंबई शामिल है, ये प्रमुख क्लस्टर आते हैं। विश्व बौद्धिक संपदा की जो स्थापना है वह संयुक्त राष्ट्र एजेंसी के संदर्भ में इसकी स्थापना की गई, जिसे उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापित किया गया था। इसका उद्देश्य एक संतुलित, सुलभ और अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा प्रणाली को विकसित करना है और इसमें एक सौ तिरानवे सदस्य देश शामिल हैं, जिसमें संगठनात्मक संरचना के संदर्भ में यह महासभा और समन्वय समिति है। यह प्रमुख संधियां हैं, जिसमें औद्योगिक संपदा संपत्ति की सुरक्षा के लिए पेरिस कन्वेंशन उन्नीस सौ अंठानवे, साहित्यिक और कलात्मक कार्यों के संरक्षण के लिए बर्न कन्वेंशन 1928, पेटेंट सहयोग संधि उन्नीस सौ अंठानवे है। भारत में स्टार्टअप के बारे में कि वाणिज्य संबंधी संसदीय स्थायी समिति ने भारत को लाभ पहुंचाने के लिए स्टार्टअप इकोसिस्टम के शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें पहली आती है वित्त तक पहुंच होना कि स्टार्टअप में निवेश की प्रगति चक्रीय होती है। यह समष्टि आर्थिक स्थितियों और निवेशक की भावनाओं एवं मौद्रिक नीतियों जैसे विभिन्न कारकों के आधार पर बाजार में बदलावों पर।
निर्भर होती है। यह कार्यान्वयन एजेंसी वर्तमान में बयालीस मंत्रालयों, विभागों या निकाय स्टार्टअप से संबंधित विभिन्न योजनाओं और पहलों के कार्यान्वयन की देखरेख करते हैं। यह नियामकीय सहायता के संदर्भ में इस समिति ने कहा है कि यह गैर सूचीबद्ध भारतीय स्टार्टअप की प्रत्यक्ष विदेशी लिस्टिंग की सुविधा के लिए नियामकी या कानूनी फ्रेमवर्क को आसान बनाने के लिए आर्थिक परिवेश को बढ़ावा देती है। भारत में स्टार्टअप के संदर्भ में परिभाषा और मानदंड को देखा जाए तो यह वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय में उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग द्वारा स्टार्टअप इंडिया के तहत दिए गए निर्धारित मानदंड को पूरा करने के लिए किसी कंपनी या इकाई को स्टार्टअप कहा जाता है। इसके अंतर्गत कुछ प्रमुख मानदंड होते हैं, जैसे कि कंपनी के संचालन अवधि, कंपनी के प्रकार, वार्षिक टर्नओवर, मूल कंपनी, नवाचार एवं कारोबारी को बढ़ावा देने की क्षमता होना है। DPIIT से मान्यता प्राप्त स्टार्टअप में तीन साल की छूट दी गई है। चलिए तो जानते हैं भारत में स्टार्टअप के विनिमय के बारे में कि कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय ने कंपनी अधिनियम 2013 के तहत एक कार्यकारी आदेश के जरिए स्टार्टअप को परिभाषित किया है, जिसके साथ ही यह स्टार्टअप कंपनियों के कामकाज और नियमों के पालन में कर छूट का प्रावधान भी करता है। यह भारतीय प्रतिभूति विनियामकी बोर्ड स्टार्टअप की लिस्टिंग के नियमों को अधिसूचित करता है। यह आरबीआई ने विनियामकी फ्रेमवर्क के दायरे में सीमा पार लेन देन मार्गदर्शन सहायता प्रदान करने हेतु भारत के स्टार्टअप के लिए एक समर्पित हेल्पलाइन शुरू की हुई है। भारत में स्टार्टअप इकोसिस्टम में विद्यमान चुनौतियों को देखा जाए तो यह कृषि पर कम फोकस करती है, जिसमें केवल पाँच दशमलव अठारह परसेंट ही कृषि क्षेत्र से संबद्ध है। कम संख्या में आईपीआर जारी करती है, जिसमें ग्यारह परसेंट ही पेटेंट प्रदान किए गए। फिलिपिंग के संदर्भ में इसमें आर्थिक सर्वेक्षण में स्टार्टअप में फिलिपिंग की बढ़ती प्रवृत्ति को रेखांकित करता है, जिसमें विदेशी ऋण तक अधिक पहुंच, एंजल टैक्स को जोखिम को समाप्त करना, बेहतर आईपीए सुरक्षा आदि का मुख्य निर्धारण कारण बताया गया। भारतीय मानक ब्यूरो के बारे में कि यह उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने कहा है कि 2024 में उत्पादों की अतिरिक्त 115 श्रेणियों के लिए बीआईएस को मंजूरी दी हुई है। यह सेलिंग फोन, स्टेनलेस स्टील के कुकवेयर, एल्यूमिनियम के बर्तन, ब्लॉक बोर्ड्स, पेय पदार्थों के लिए एल्यूमिनियम कैन आदि का बीआईएस द्वारा अधिसूचित अनिवार्य गुणवत्ता मानदंड को लाया गया है। चलिए तो जानते हैं भारतीय मानक ब्यूरो के बारे में कि भारत का राष्ट्रीय मानक संगठन है। इसे बीआईएस अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत स्थापित किया गया। भारतीय मानक संस्थान की जगह इसे गठित किया गया है और इस अधिनियम को 2016 में से पुनर्गठित किया गया। यह उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के तत्वाधान में काम करता है। इसका उद्देश्य गुणवत्ता संबंधी जरूरतों को पूरा करना है, मानकीकरण संबंधी गतिविधियों को सामंजस्यपूर्ण विकास सुनिश्चित करना, समृद्धि और विकास के मानकीकरण और गुणवत्ता नियंत्रण पर बल देना है। इसकी गवर्निंग काउंसिल में कुल 27 सदस्य होते हैं और इसमें अध्यक्ष उपभोक्ता मामले, खाद्य सार्वजनिक वितरण मंत्री होते हैं, जिसके उपाध्यक्ष उपभोक्ता मामले और खाद्य और सार्वजनिक वितरण राज्य मंत्री शामिल होते हैं।
इसका मुख्य कार्य ये परामर्श तंत्र तकनीकी समितियों के जरिए मानकों का निर्धारण करना है। हर पाँच साल में मानकों की समीक्षा करना, भारत में प्रचलित मानकों के एक रूपता लाता है और उन्हें प्रकाशित करता है। और इसके अतिरिक्त यह घरेलू विदेशी निर्माताओं के उत्पादों के मानकीकरण तथा सोना चांदी के हॉल मार्किंग करता है, इसके संदर्भ में आता है। भारत में आईएसआई प्रमाणन के लिए मौजूदा उत्पाद को देखा जाए तो यह लगभग 560 उत्पाद अनिवार्य प्रमाणन के लिए अंतर्गत आता है, जिसे निम्नलिखित है। पहला आता है सीमेंट, घरेलू बिजली का सामान, खाद्य एवं संबंधित उत्पाद, ऑटोमोबाइल एसेसरी, चिकित्सीय उपकरण, लोहे एवं इस्पात उद्योग, एयर कंडीशनिंग और उसके पुर्जे, घरेलू गैस स्टोव और प्रेशर कुकर, इलेक्ट्रिक और गैर इलेक्ट्रिक खिलौने इसके अंतर्गत आते हैं। इसमें बीआईएस की प्रमुख उपलब्धियों को देखा जाए तो बीआईएस ने देश में एक हज़ार से अधिक उत्पादों के स्वैच्छिक रूप से उत्पाद प्रमाणन प्रदान किया है। बीआईएस ने विदेशी लाइसेंस धारकों के लिए एक ऑनलाइन कंसाइनमेंट पोर्टल या मैन लाइन विकसित किया है, जिसके जरिए भारतीय मानकों के साथ इनकी एकरूपता में आसानी से जांच की जाती है। बीआईएस ने देश में मानकीकरण की नींव के रूप में काम करने के लिए स्टैंडर्ड नेशनल एक्शन प्लान 2022 से 27 जारी किया है। यह 211 उत्पादों की सूची को छोड़कर किसी विशेष उत्पाद के विनिर्माता को बीआईएस मानक चिन्ह या आईएसआई मार्क के तहत सौ प्रमाणन का अधिकार प्रदान किया गया। भारत में विभिन्न प्रमाणीकरण चिन्ह को देखा जाए तो इसमें आता है आईएसआई मार्क के बारे में। आईएसआई मार्क जो है वह कंज्यूमर ड्यूरेबल गुड्स, इलेक्ट्रॉनिक, रसोई में उपयोग होने वाले उपकरणों और अन्य वस्तुओं के लिए बीआईएस द्वारा जारी किया जाता है। एगमार्क जो कि कृषिगत वस्तुओं और पशुधन उत्पादों के लिए कृषि विभाग की मार्केटिंग और निरीक्षण निर्देशालय के द्वारा जारी किया जाता है। बीआईएस हॉलमार्क जो कि सोने के आभूषण के लिए बीआईएस द्वारा जारी किया जाता है। बुल मार्क हंड्रेड परसेंट शुद्ध ऊन का प्रतीक होता है। इको मार्क पर्यावरण के प्रति अनुकूल उत्पादों के लिए बीआईएस द्वारा जारी किया जाता है। एफपीओ मार्क जो कि यह खाद्य पदार्थों के उत्पादों के लिए भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण द्वारा जारी किया गया। इंडिया ऑर्गेनिक जिसे जैविक कृषि के तहत उत्पादित खाद्य पदार्थों के लिए कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण के द्वारा जारी किया जाता है। तो ये प्रमुख प्रमाणीकरण के प्रतीक है, इनके मान है कि इस तरीके का ये प्रमाणीकरण होता है जिसके अंतर्गत इसे यह चिन्ह दिया जाता है। तो यहाँ पर ये टॉपिक फिनिश होता है। टॉपिक फिनिश होने के साथ साथ हमारी जो मैगजीन है वह भी फिनिश होती है। यह जो मैगजीन है इसके अंतर्गत आपका ये एक घंटा भी नहीं हुआ है, आपका एक घंटे में ये लेक्चर फिनिश हो गया। पहला लेक्चर जो है वो भी एक से डेढ़ घंटे के बीच का है, दूसरा भी इसी तरीके से है, तीसरा भी है। तो ये चार पार्ट में आपको कंप्लीट कराया गया। आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और pdf प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल UPSC PSC with Deeksha से जुड़ें। और आपको जो भी अपडेट होंगे, मतलब कि इसका जो भी pt 365 अब पर्यावरण का ही आएगा, क्योंकि इंग्लिश मीडियम में पर्यावरण का आ गया है, तो हिंदी मीडियम में भी आपका पर्यावरण का ही आएगा, तो वो आता है को आपको सबसे पहले प्रोवाइड कराया जाएगा। धन्यवाद।